ओम श्री गणेशाय नमः my dear friends. तो I hope friends आप सब बहुत अच्छे हो गए। फ्रेंड्स आज हम ये रीडिंग लेके आए हैं नो कॉन्टैक्ट पे, जो कि एक जनरल रीडिंग होगी। सो जितने भी लोग आज मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स और रीडिंग को लाइक करें। फ्रेंड्स आज एक मैं नए मैसेज के साथ इस रीडिंग को स्टार्ट कर रही हूँ और आपको बताना चाहती हूँ कि आज ही के दिन मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था और आज ऑलमोस्ट इस चैनल को एक साल हो गया है और लगभग मेरे इस चैनल पे 20,000 सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। कुछ 5-10 सब्सक्राइबर्स ही कम दिख रहे हैं अभी। सो ये मैं आप लोगों को एक बहुत बड़ा thanks बोलना चाहती हूँ, एक बहुत दिल से, कि आप लोगों के सपोर्ट के बिना, आप लोगों के प्यार के बिना ये चीज़ें पॉसिबल नहीं होती। बीच में कुछ अप्स एंड डाउन्स आए जिसकी वजह से मैं चैनल से बाहर रही, मतलब काम नहीं कर पाई और थोड़ा मैं चैनल पे रुकी। बट आप लोगों के प्यार में, आप लोगों ने जिन्होंने मुझे याद किया, जो मुझे वापस से एक तरह से प्रेरित करते थे कि मैं चैनल पर फिर से आऊँ, मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है। और मैं आप लोगों को तहे दिल से इस चीज़ के लिए thanks बोलना चाहती हूँ कि आप लोगों ने मुझे सपोर्ट करने में कोई कमी नहीं रखी। आप लोगों के अगर प्यार नहीं होता तो मैं यहाँ तक नहीं पहुँचती। दूसरा, मैं आप लोगों से ये बात कहना चाहती हूँ कि भले ही आप लोगों को लगता होगा कि मैं एक चैनल पे काम करती हूँ, मुझे सब्सक्राइबर्स चाहिए, मैं हर बार कहती हूँ मुझे सब्सक्राइब करें, डेफिनेटली मैं कहती हूँ क्योंकि मुझे भी अपना यूट्यूब चैनल पे अपना ग्रो करना है, आप लोगों का परिवार जो मेरा बना है यूट्यूब पे उसे बड़ा करना है, हर एक को सक्सेस चाहिए, सबको पैसा भी चाहिए, सबको आगे भी बढ़ना है। लेकिन एक चीज़ होती है सेटिस्फैक्शन, जो कि इस चैनल पे काम करके मुझे मिलती है। जब मैं आप लोगों से बात करती हूँ, जब मैं आप लोगों को बिल्कुल खुलकर, इतनी खुलकर तो मैं शायद अपने घर वालों से या अपने दोस्तों से भी बात नहीं कर पाती जितना मैं इस चैनल पर रीडिंग्स के थ्रू आप लोगों को बोलती हूँ या आप लोगों को एक मैसेज देने की कोशिश करती हूँ। सो इन सारी चीज़ों के लिए, इस कंफर्ट लाने के लिए कि एक न्यू यूट्यूबर को एक साल में कहाँ से कहाँ ग्रो करना, मेरी एडिटिंग्स में गलती होना, कभी कभी बहुत सुबह अर्ली मॉर्निंग वीडियोस बनाना, तब एक एनर्जी लेवल कम होना, कभी रात में बनाना, कभी दिन में बनाना, सो कोशिश करना कि आप लोगों से जुड़े रहने के लिए वो एक प्रयास जो मेरा चलता रहता है। सो उन सारी चीज़ों के लिए जिसमें आप लोगों ने मेरे को एक्सेप्ट किया, उसके लिए मैं आप लोगों को बहुत बहुत thanks बोलना चाहती हूँ। और शायद आप लोगों की वजह से ही मैं यहाँ तक आज पहुँच पाई हूँ। आगे भी मैं इस जर्नी को कंटिन्यू रखूँगी और पूरी कोशिश करूँगी कि मैं पूरी ऑनेस्टी के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ वीडियोस लाती रहूँ आप लोगों के लिए। सो आप लोग मुझे ब्लेस करिए, विशेस दीजिए कि आगे सब चीज़ें अच्छी रहें और ये चैनल ग्रो होता रहे। बाकी आज की रीडिंग है नो कॉन्टैक्ट पे, जो कि मैं बता भी चुकी हूँ, और ये जनरल रीडिंग है, ज़बरदस्ती इम्पोज नहीं करना है कोई भी चीज़ अपने ऊपर, लाइटली लेंगे इस रीडिंग को और आगे देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी से रीडिंग को अब स्टार्ट करते हैं।
All right, so Sagittarius यानी कि धनु राशि फ्रेंड्स, देखते हैं कि इस नो कांटेक्ट में सबसे पहले आपकी फीलिंग्स, आपके मन की बातें या आपकी एनर्जी देखें कि अगले एक हफ्ते आप किस एनर्जी में रहते हैं। सबसे पहला कार्ड आया है the moon, then we have 8 of wands, 6 of swords and 10 of wands. So friends, moon के कार्ड से मुझे जो चीज़ें नज़र आ रही हैं वो ये दिख रही हैं कि आप बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं, या तो आपको इस नो कांटेक्ट को ख़त्म करने में ये लगता है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं इस रिलेशनशिप में। आपको ना बार बार हर वक्त प्रॉब्लम्स के बारे में भी नहीं सोचना। देखिए, आपने ना या तो बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर ली है, इसलिए आपको ये फियर और इनसिक्योरिटीज़ हैं। एक दिख रहा है बर्डन का कार्ड, जो कहीं ना कहीं ये दिख रहा है कि आप अपने पार्टनर से ये बात करना चाहते हैं कि अब आपको ये रिलेशनशिप में या तो आपको उनके साथ रिलेशनशिप में आगे बढ़ना है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो मैं सबके लिए एक बात नहीं बोल सकती। सो या तो आप दो सिचुएशन के अकॉर्डिंग लेंगे। नंबर वन में ये हो सकता है या तो आप अपने पार्टनर को ये बोलना चाहते हैं कि देखिए हमें एक दूसरे के साथ बातचीत करनी है, हमें या तो इस रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, जो बर्डन क्रिएट हो रहा है, उस बर्डन को ख़त्म करना होगा, नंबर वन। ईदर ये, या फिर आप ये चाहते हैं कि आप अपने पार्टनर से ये बोलना चाहते हैं कि उन्हें ये क्लैरिटी दें कि कहीं ना कहीं आप अपने पार्टनर के साथ इस बर्डन सम सिचुएशन से बाहर आकर अपनी लाइफ को दोबारा से एक न्यू मौका देना चाहते हैं, मतलब अपने अलग अलग। सो अब ये सिचुएशन के हिसाब से है किसकी लाइफ में कौन सी है। सो ये Sagittarius आपको देखना होगा और आपको उसके अकॉर्डिंग ही चलना होगा, ठीक है। मैं अब आपके पार्टनर की एनर्जीज देखती हूँ, वो क्या सोचते हैं, और उसके बाद मैं आज लव मैसेजेस लूँगी आप लोगों के लिए पार्टनर के, ठीक है। सो सबसे पहले आपके पार्टनर की अब हम एनर्जीज लेंगे, फिर उनके लव मैसेजेस देखेंगे। सो पार्टनर की नो कांटेक्ट में क्या एनर्जीज हैं, पार्टनर की नो कांटेक्ट में क्या एनर्जीज हैं। ऑल राइट, देखिए आपके पार्टनर और आप दोनों के ही बीच में जो नो कांटेक्ट आया है और इसकी वजह से जो एक उन्होंने सरेंडर कर दिया था डिवाइन को, उन्होंने भी अपनी सारी प्रॉब्लम्स, जैसे अब देखो डिवाइन को सरेंडर करने का मतलब ये नहीं होता कि आए भगवान आए मेरे सामने और मैंने उनको सरेंडर कर दिया, ऐसे नहीं।
इंसान वक्त पे छोड़ देता है सिचुएशन, अगर उसके हाथ में नहीं संभलती, नहीं सिचुएशन ठीक होती तो सब्र करता है, सब्र रखता है, चिंता मुक्त करता है अपने आप को, थोड़ा स्ट्रेस से बाहर आता है, एक दूसरे एंगल से चीज़ों को देखता है। जहां वो अभी तक एक ही चीज़ में फंसा हुआ था वहां वो दूसरी तरह से भी चीज़ों को देखता है। सो यही मुझे आपके पार्टनर की तरफ से दिख रहा है। नाइट ऑफ कप से और जो ये एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आया, मुझे ये नहीं दिख रहा आपके पार्टनर की वो रिलेशनशिप को तोड़ना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि अगर हम दोनों साथ रहकर अभी चीज़ों को नहीं समझ पाए तो ये नो कॉन्टैक्ट हम दोनों को काफ़ी कुछ सिखाएगा, हमें क्लैरिटी देगा, हमें धीरे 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 अपनी प्रॉब्लम्स को हटाकर विदाउट इश्यूज रहने की हिम्मत देगा। सो वो इस तरह की अप्रोच में है और एक न्यू बिगिनिंग की अप्रोच में है। मुझे वहाँ पे ऐसे दिख रहा है कि ये नो कॉन्टैक्ट एक प्रॉब्लम से, एक बम्प से निकल के, जैसे एक स्पीड ब्रेकर आता है ना, स्पीड ब्रेकर आता है तो आपकी बहुत तेज़ी की स्पीड को रोक देता है। सो ये नो कॉन्टैक्ट एक स्पीड ब्रेकर आया था उन झगड़ों को रोकने के लिए, उन मिसअंडरस्टैंडिंग्स को, उन प्रॉब्लम्स को रोकने के लिए, ना कि आप दोनों के झगड़ों को बढ़ाने के लिए। एक बेटर रास्ते पे आप दोनों दोबारा निकल पाए। सो वो वैसा सोचते हैं। अब मैं देखती हूँ कि क्या है उनके लव मैसेजेस, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। बेसिकली उनकी हिडन मैसेजेस कहूँगी, क्योंकि इसमें सिर्फ लव नहीं निकलता, ये बहुत क्लियर मैसेजेस होते हैं इसके अंदर। I don't trust you anymore. So ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी Sagittarius की पार्टनर इंटरनली ऐसा फील करता है। कहीं ना कहीं हो सकता है आपने उनके ट्रस्ट को हिट किया है, और ऐसा क्यों है ये आपको देखना होगा। Number 2, you deserve better than me. तो कुछ तो ऐसा आप दोनों के बीच में बड़ा हुआ है जिसकी वजह से उन्हें ये फीलिंग आती है। एंड अगला है I am just yours, stop doubting on me. ठीक है, आप कहीं ना कहीं इन पे डाउट करते हैं और कहीं ना कहीं इनको कुछ ऐसी बातें बोल देते हैं जो शायद बहुत ज़्यादा हर्टिंग है, और इसी वजह से आपने कुछ ऐसी चीज़ें कर दी जिससे इनका ट्रस्ट आपके ऊपर से चला गया। सो बेटर ये होगा, तभी उन्हें खुद को लगने लगा कि you deserve better than me, आप मुझसे ज़्यादा बेटर डिजर्व करते हैं। सो ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, ये सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, इनको दूर तभी कर पाओगे जब आमने सामने बैठोगे, एक दूसरे से बात करोगे। ठीक है, अब कैसे करना है, क्या करना है वो आपको पता है अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग, बट ये आपकी रीडिंग है। फ्रेंड्स, कैसी लगी ये रीडिंग प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें, रीडिंग को लाइक करें। बाकी मैं आपसे अगली रीडिंग में मिलूंगी फ्रेंड्स, और पर्सनल रीडिंग के लिए नंबर नीचे है। मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली रीडिंग में। Bye for now.